हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल टू you all. और मैं विनय स्वागत करता हूँ आप सब लोगों का हमारे इनिशिएटिव में, जिसमें हम आज बात करने वाले हैं किंगडम फंजाई के बारे में। सो, एक बार हम ज़रा नज़र डाल लेते हैं, लेट्स हैव अ ग्लांस कि हमने कल किस टॉपिक के बारे में बात की थी। तो सबसे पहले जो हमने बात की थी वो क्लासिफिकेशन के बारे में बात की थी, और आज इन्हीं अलग-अलग ग्रुप्स के बारे में डिटेल में बात करेंगे, उनके जनरल फीचर्स के बारे में बात करेंगे। तो हमने yesterday we divided yesterday we divided the kingdom fungi in two groups, that is aseptate and septate, that is on the basis of, uh, that is on the basis of presence of septa or absence of septa. Okay, so lower fungi without septa and higher fungi with septa. ठीक है, after that we also talked about further division of this phycomycetes or aseptate into two subgroups, that is mastigomycetes or also known as oomycetes, that is with flagella, and zygomycetes, that is non-flagellate. ठीक है, एंड आफ्टर दैट सेप्टेट को फिर हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बेसिस पर फर्दर डिवाइड किया था ascomycetes, basidiomycetes and deuteromycetes. Okay, so आज हम बात करेंगे फाइकोमाइसिटीज के कुछ जनरल फीचर्स के बारे में and after that mastigomycetes सब ग्रुप के बारे में। तो इन पांच जो ये अलग-अलग हमारे पास ग्रुप्स हैं, सब ग्रुप्स हैं या फिर मैस्टिगोमाइसिटीज, जाइगो, इनके हम एक एक वीडियो में डिटेल में बात करेंगे ताकि कोई कंफ्यूजन ना क्रिएट हो और you can easily make your notes and in a well structured manner. Okay, so let's get started. So ये सब चीज़ें हमने कल बात की थी, ये sexual reproduction and after that structures के साथ हमने बात की थी, स्पोर्स के बारे में बात की थी, types of spores, then we'll talk about, we talked about sexual reproduction, types of sexual reproduction with diagram, ताकि आपके अंडरस्टैंडिंग, आपके कंसेप्ट जो हैं और जो है अच्छे से बेहतर हो सकें। Now we'll talk about phycomycetes. तो जनरल फीचर्स के बारे में हम बात करेंगे और जाइगोमाइसिटीज़ में एक चीज़ आपने देखी है, जाइगोमाइसिटीज़ जो है दैट इज एसेप्टेट, यानी विदाउट सेप्टा, लोअर फंजाई में ये आता है और इसके अंदर दो सब ग्रुप्स हैं, मैस्टिगोमाइसिटीज़ जिसे हम ऊमाइसिटीज़ के नाम से भी जानते हैं एंड सेकंड इज जाइगोमाइसिटीज़। तो जनरल फीचर्स में अगर हम देखें तो एसेप्टेट, जैसा कि हम जानते हैं एसेप्टेट विदाउट सेप्टा है, है ना, यानी कि जो हाइफे है, जो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है वो कैसा हो जाता है, वो सीनोसाइटिक हो जाता है। क्यों? ये एक सेल था, ये दूसरा सेल था, ये तीसरा सेल था, बट बीच में मेम्ब्रेन तो है ही नहीं, जो इंडिविजुअलिटी थी सेल की वो तो है ही नहीं, इंडिविजुअल सेल्स तो हमें दिखाई नहीं पा रहे। तो ये जो हाइफी है ये सीनोसाइटिक हाइफी हो जाता है, जैसा कि मैंने यहाँ पर, यानी कि मल्टी न्यूक्लिएटेड फंजाई के केस में हम इसको क्या बोलेंगे, सीनोसाइटिक। एनिमल्स के केस में हम क्या बोलते हैं, मल्टी न्यूक्लिएटेड को क्या बोलते हैं, सिंसाइटियम, एब्सोल्युटली सिंसाइटियम। ठीक है, ओके, यहाँ पर एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन होता है वो या तो जूस्पोर्स की, मैंने आपको बताया था एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पांच छह जो अलग-अलग तरीके, फ्रेगमेंटेशन, बडिंग, फिजन, है ना, उसी तरह से स्पोर्स बताया तो स्पोर्स में कौन से स्पोर, जूस्पोर्स, ठीक है, या इन्हीं को हम एप्लेनोस्पोर्स भी बोलते हैं, ठीक है, जो कि स्पोरेंजियम नाम के स्ट्रक्चर में, स्पोरेंजियम नाम के सैक लाइक स्ट्रक्चर जो होते हैं उनके अंदर ये एंडोजिनसली, यानी कि एंडोजिनस मतलब इन स्पोरेंजियम नाम के सैक लाइक स्ट्रक्चर के अंदर ये प्रोड्यूस होते हैं, इसलिए एंडोजिनसली अंदर, एक्सोजिनसली मतलब बाहर, ठीक है। अगर कोई आउटग्रोथ होती है तो हम उसको बोलते हैं एक्सोजिनसली, ठीक है। एंडोजिनस मतलब सेल के अंदर हो रहा है कोई काम या किसी स्ट्रक्चर के अंदर हो रहा है। स्पोरेंजियम सैक लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। स्पोरेंजियम क्या है? सैक लाइक, सैक लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है। Okay, after that, after that this is sexual reproduction is there. Sexual reproduction में जो रिप्रोडक्शन इस फाइकोमाइसिटीज में होती है वो होती है गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट से या फिर गैमेटेंजियल कोपुलेशन के तरीके से, ठीक है। तो ये हमने कल आपको बताई थी, ये देखिए यहाँ पर ही, ठीक है। गैमेटेंजियल कोपुलेशन में तो ये इस तरह की कॉन्जुगेशन ट्यूब बन जाती है, इसे हम कॉन्जुगेशन भी बोलते हैं। एंड गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट में क्या होता है, एंथ्रीडियम होता है और ऊगोनियम होता है। फर्टिलाइजेशन ट्यूब के जो है माध्यम से ये क्या करता है, न्यूक्लियस को या गैमेट को जो है ट्रांसफर करता है, ठीक है, इस ऊगोनियम में। Okay okay so it is divided into two groups, that is Mastigomycetes या ऊमाइसिटीज एंड जाइगोमाइसिटीज। तो मैस्टिगोमाइसिटीज के बारे में अब हम बात करते हैं। तो मैस्टिगोमाइसिटीज के कुछ जनरल फीचर, ऊगैमस फंजाई है, क्यों है ये ऊगैमस फंजाई उसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। उससे पहले हाइफल जो वॉल है, यानी कि जो सेल वॉल है, that is made up of, that is made up of cellulose and other glucans. Other glucans मतलब अदर पॉलीसैकेराइड्स, ठीक है, जो कि डी ग्लूकोज से डिराइव्ड हैं, ठीक है, सेलुलोज एंड अदर ग्लूकोज। और कुछ केसेस में ऐसा भी होता है कि काइटिन और फंगल सेलुलोज भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन है, एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन है उसमें अगर हम देखें एक्वेटिक कंडीशन में, अगर ये मैस्टिगोमाइसिटीज के ऑर्गेनिजम्स अगर एक्वेटिक कंडीशंस में, एक्वेटिक एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, देन स्पोरेंजियम जो प्रोड्यूस करता है वो जू स्पोर्स प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना। क्या प्रोड्यूस करता है? जू स्पोर्स प्रोड्यूस करता है, ठीक है। और ये जो जू स्पोर्स हैं, ये जो जू स्पोर्स हैं इनके बारे में हम अभी बात करेंगे। ये जो जू स्पोर्स है, जैसे मैंने आपको यहाँ पर बता रखा है कि ये जू स्पोर जनरली बायफ्लैजिलेट होते हैं, यानी कि दो फ्लैजिला वाले, जिनमें से एक जो फ्लैजिला होता है स्मूथ होता है, ठीक है, एक जो फ्लैजिला होता है वो टिंसल टाइप होता है, ठीक है। ओके, नाउ टेरेस्ट्रियल कंडीशंस की अगर हम बात करें, टेरेस्ट्रियल जब ये टेरेस्ट्रियल होते हैं, लैंड पर जब ये रहते हैं मैस्टिगोमाइसिटीज के मेंबर्स, तो ये स्पोर ही प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन वो स्पोर जो है इक्विवेलेंट होते हैं कोनिडिया, और कोनिडिया के बारे में हमने कल बात की थी, ठीक है। और देयरफॉर ये जो स्पोरेंजियम है जिनके अंदर ये प्रोड्यूस हो रहे हैं, ये जो स्पोर प्रोड्यूसिंग सैक हैं, स्पोरेंजियम या स्पोरेंजिया, स्पोरेंजियम इन सिंगुलर, इनको हम बोलते हैं कोनिडियोस्पोरेंजियम। गॉट इट? ओके, तो कोनिडिया नहीं इक्विवेलेंट टू कोनिडिया, मतलब कोनिडिया के टाइप के हैं थोड़े, तो इस वजह से इनको कोनिडिया बोल देते हैं। जू फ्लैजिला के बारे में मैंने आपको बता दिया कि ये क्या है आपके, ये जो है आपके बाइफ्लैजिलेट होते हैं, एक जो है वो स्मूथ होता है, एक जो है वो टिंसल होता है, ठीक है। और टिंसल टाइप की अगर बात करें तो इसका यही होता है कि फाइन सरफेस होता है, यानी कि जो सरफेस होता है वो बिल्कुल फाइन होता है, ठीक है, लेकिन आउट ग्रोथ होती है उस पर कुछ, ठीक है ना। मतलब जैसे मान लीजिए ये फाइन सरफेस इस पर कोई भी वो नहीं है, लेकिन यहाँ पर जैसे मान लीजिए एक आउट ग्रोथ हो जाती है तो हम उसको क्या बोलते हैं, फाइन का मतलब रफ नहीं होगा, जैसे यहाँ पर थोड़ा उबड़ खाबड़ जो होता है ना वो चीज़ ना हो, फाइन एकदम, जैसे शीट्स हो हैं तो वो बिल्कुल फाइन है, ठीक है। तो इस तरह को हम टिंसल टाइप बोलते हैं। आफ्टर that sexual reproduction की अगर हम बात करें तो सेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन है that is by gametangial contact, ठीक है। और गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट में क्या होता है, यहाँ देखिए, देखिए जैसे हमने बताया ये क्या है, ये ऊगोनियम है, फीमेल जो पार्ट है वो क्या है ऊगोनियम, एंड मेल जो पार्ट है वो क्या है एंथ्रीडियम। और यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर बन रहा है ये क्या बन रहा है, फर्टिलाइजेशन ट्यूब, और इसी के थ्रू जो है ये जो है इसका न्यूक्लियस जो है इसमें ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन न्यूक्लियस जो है इसका ट्रांसफ़र हो रहा है through this fertilization tube, okay. यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये थोड़ा कलरफुल है इसलिए मैंने ये लगा दिया इसके साथ, ओके। तो ये स्ट्रक्चर आप पूरा देख सकते हैं, ये ऊगोनियम है, ये ऊगोनियम की वॉल है, ये बाहर वाला जो साइटोप्लाज्म होगा एक तरह से वो पेरीप्लाज्म है, अंदर वाला जो सेंटर में है ऊप्लाज्म है, ये न्यूक्लियस है, ये फर्टिलाइजेशन ट्यूब है, ये मेल न्यूक्लियस है, and all this things, okay. So ये सारी चीज़ यहाँ पर हो गई है। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर है, गैमेट्स यहाँ पर नॉन फ्लैजिलेट है। गैमेट्स कैसे हैं, नॉन फ्लैजिलेट्स हैं। देखिए जूस्पोर्स जो है वो बाइफ्लैजिलेट है। जूस्पोर जो जूस्पोर्स हैं, यानी कि जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो चीज़ें बन रही हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से जो जूस्पोर्स बन रहे हैं वो क्या है, वो बाइफ्लैजिलेट हैं, उनमें फ्लैजिला है, लेकिन यहाँ पर जो प्रोडक्ट बन रहा है ऊस्पोर, ठीक है ना, और उसके जो गैमेट्स हैं, गैमेट्स गैमेट्स ही बनेगा ना, यहाँ पर ये देखिए हमने बात की ना गैमेट्स, गैमेट्स के थ्रू ही तो जो है ये बनेगा, क्या बनेगा प्रोडक्ट, ऊस्पोर, इसलिए हम इनको ऊगेमस फंजाई भी बोलते हैं, ठीक है। सो ये मैस्टिगोमाइसिटीज़ के बारे में या ऊमाइसिटीज़ के बारे में बात थी। ऊमाइसिटीज़ है ऊगेमस फंजाई बोलने का यही रीज़न है कि जो प्रोडक्ट है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का वो क्या है, ऊस्पोर है, ठीक है। और यहाँ पर जो गैमेट्स है वो नॉन फ्लैजिलेट है, लेकिन जूस्पोर्स जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के प्रोडक्ट है बायफ्लैजिलेट है, ठीक है, दो फ्लैजिला है उन पर। अब कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में बात कर लेते हैं। कल भी मैंने आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दिया था, आज थोड़ा डिटेल में बात कर लेते हैं। फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस सबसे पहले, जिसकी वजह से late blight of potato disease होती है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लीफ के मार्जिन्स पर ब्लैक या ब्राउन कलर के जो हैं वो स्पॉट्स हो जाते हैं, ऐसे निशान हो जाते हैं, ठीक है, एरियाज बन जाते हैं। और इसका फाइनल जो कंक्लूज, जो इवेंचुअल जो कॉन्सिक्वेंस होता है, इम्प्लीकेशन होता है, वो प्रोडक्टिविटी पर होता है, यानी कि यील्ड जो है वो काफ़ी कम हो जाती है। और मैंने आपको कल भी बताया था कि आयरलैंड नाम की कंट्री में 1845, 1847 के आसपास ये डिजीज़ इस फंजाई ने जो है इन्फेक्ट किया था पोटैटो की जो है क्रॉप को। और क्योंकि वहाँ पर आयरलैंड में जो एक तरह का उनका स्टेपल फूड है पोटैटो, जिसकी वजह से वहाँ पर भुखमरी यानी कि फेमाइन भी आ गया था, ठीक है। 1845 यानी कि हमारी आज़ादी से भी 100 साल पहले की बात है ये, ठीक है। Okay, after that Albugo candida के बारे में हमने बात करनी है। वाइट रस्ट क्रूसीफर्स, अभी क्रूसीफर क्या है, देखिए क्रूसीफर्स आ, कुछ वो वेजिटेबल्स होती हैं जो कि ब्रेसिकेसी फैमिली में आती हैं। ब्रेसिकेसी फैमिली में आने वाली जो वेजिटेबल्स है, जैसे अगर आप बोलें कॉलीफ्लावर है, जो भी गोभियाँ हैं ना, गोभी जैसे गोभी की फैमिली वाली कॉलीफ्लावर है, कैबेज है, कैली है, आपकी ब्रोकली है, ठीक है, तो ये सब क्रूसीफर वेजिटेबल्स हैं, ठीक है। ओके, यहाँ इसमें क्या होता है, देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इर्रेगुलर, कुछ इर्रेगुलर वाइट कलर के जो है स्पॉट्स यहाँ पर बन जाते हैं, लीफ पर भी और स्टेम्स पर भी, ठीक है। तो यहाँ पर इधर देख सकते हैं, देखिए पिक्चर ऐड करने का जो रीज़न होता है मेरा यहाँ पर कि आपकी अंडरस्टैंडिंग और कंसेप्ट को भी बढ़ाना, साथ में आपकी मेमोरी को भी थोड़े शार्प करना, क्योंकि एक साइंटिफिक बात बताना चाहूँगा इसी बीच में मैं आपको कि जब भी आप कोई चीज़ देखते हैं, यानी कि इमेज जो है वो रिटेन करता है आपका ब्रेन लंबे समय तक एज़ कंपेयर टू कोई बात आपने सुनी हो या पढ़ी हो। तो इमेजेस जो बनाता है, जो पिक्चर्स जो आपका ब्रेन बनाता है, वो लॉन्ग टर्म के लिए आपकी मेमोरी में फीड हो जाती है। हमारी मेमोरी भी कई तरह की होती हैं, कभी बात करेंगे long term short term memory, सब हर तरह की मेमोरी के बारे में। तो जो लॉन्ग टर्म मेमोरी हमारी होती है ना, ये पिक्चर्स की मदद से बनती है, ठीक है, पिक्चर्स की मदद से बनती है। तो हमेशा याद रखना इस चीज़ को, इसलिए मैं पिक्चर्स भी ऐड कर देता हूँ, आपके अंडरस्टैंडिंग और आपकी मेमोरी दोनों में वो चीज़ काम करती है। तो इरेगुलर ये वाइट ब्रिस्टल्स आप देख सकते हैं यहाँ पर, क्रूसीफर फैमिली की जो वेजिटेबल्स होती है उनमें ये डिजीज़ होती है। और फंजाई का नाम है एल्ब्यूगो कैंडिडा, जो कि एक लोअर फंजाई है जो फाइकोमाइसिटीज़ के एक सब ग्रुप में आती है, ठीक है, जिसके बारे में हमने बात की, that is मेस्टिगोमाइसिटीज या oomycetes. After that that Pythium debaryanum, ठीक है ना, पाइथियम डिबेरियनम, ठीक है ना, डिबेरियनम जो है ये यहाँ पर फंजाई है जो डिजीज कोज करती है, that is damping off. Damping off में क्या होता है, जो सीडलिंग्स होते हैं उनका जो स्टेम होता है वो बिल्कुल ग्राउंड के पास से ही क्या हो जाता है, कोलैप्स हो जाता है। यहाँ देख सकते हैं आप, ये एक सीडलिंग है। सीडलिंग का मतलब क्या होता है, एक नया प्लांट, एकदम एक जो नया प्लांट, यंग प्लांट जो होता है, जो कि सीड से एकदम निकलता ही है ऑलमोस्ट, उसको हम सीडलिंग बोलते हैं। ये आप देख सकते हैं सीडलिंग है, यहाँ आप देख सकते हैं किस तरह से सीडलिंग जो है वो बड़ा हो रहा है, ठीक है। तो ये जो सीडलिंग है बिल्कुल ग्राउंड के पास से, बिल्कुल ग्राउंड लेवल के पास से क्या हो जाता है, कोलैप्स हो जाता है। और इसी बीमारी को हम क्या बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, डैम्पिंग ऑफ बोलते हैं ना, डैम्पिंग ऑफ बोलते हैं, ठीक है। अगेन ऑब्वियसली जब ये यहाँ से टूट जाएगा तो प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्शन और सारी क्रॉप फेलियर तो हो ही जाएगा, ठीक है। आफ्टर that Sclerospora graminicola, स्क्लीरोस, स्क्लीरोस्पोरा, देखिए कुछ नाम में आपको ऐसा लगता होगा कि नाम हम कैसे ले, तो आप तोड़ लीजिए आके उन नाम्स को ना, जो नेम्स आपको ऐसा लगते हैं कि वहाँ पर थोड़ा डिफिकल्ट टू स्पेल है या डिफिकल्ट टू जो स्पीक है, तो आप उनको क्या कीजिए तोड़ लीजिए। जैसे ये अब जो नाम है इसको हम क्या करते हैं, इसको हम ऐसे कर लेते हैं, स्क्लीरोस्पोरा, अब इजी हो जाएगा, स्क्लीरोस्पोरा, ठीक है, ग्रेमिनी कोला, ठीक है ना। तो ये कुछ ऐसे वर्ड हैं जो आप जनरली इंग्लिश में यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से आप अब इनको इजीली स्पेल कर सकते हैं, इजीली बोल सकते हैं। ये जो डिजीज़ करती है डाउन मिल्डी करती है, डाउन मिल्ड्यू, ठीक है ना, डाउन, डाउनी मिल्ड्यू, ठीक है ना। इसमें होता क्या है, इसमें होता सॉरी, इसमें होता ये है कि यहाँ पर कॉटन या वूली ब्लूम्स सीरियल्स में जनरली, सीरियल्स कौन से होते हैं हमारे अनाज, जैसे वीट है, राइस है, ठीक है ना, बाजरा है, मेज है, ये सब हमारे सीरियल्स हैं, ठीक है ना। इनमें से कुछ कोरस ग्रेन्स होते हैं हमारे, कुछ फाइन ग्रेन्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ आप ध्यान रखिएगा कि ये जो, अ, डिजीज़ है इसमें कुछ ऐसे इस तरह के ब्लूम्स बन जाते हैं, वाइट कॉटनी ब्लूम, देखिए कॉटन की तरह, जैसे कॉटन का जो थ्रेड होता है वैसा कुछ बन जाता है, वूली, वूली या कॉटनी थ्रेड, ठीक है ना। तो इस डिजीज़ को हम क्या बोलते हैं, डाउनी मिल्ड्यू बोलते हैं, जो कि स्क्लीरिस्पोरा ग्रामिनिकोला नाम के फंजाई से होती है, ठीक है। तो आज की हमारे इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे जाइगोमाइसिटीज़ के बारे में डिटेल में, विद डायग्राम्स इन डिटेल, ठीक है। So till then refer your N C R T and take care of yourself. Bye, take care, thank you, thank you very much.